Hello guys, welcome back to my channel. तो गाइज आज हम खड़े हैं इंडिया की सेफेस्ट कार के सामने, Tata Tiago. इसमें आपको चार वेरिएंट्स मिल जाते हैं, X E, X T, X Z और XZ plus. इसमें आपको मैनुअल ट्रांसमिशन और ए एम टी का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो गाइज जिस वेरिएंट के बारे में हम बात करेंगे ये पेट्रोल वेरिएंट रहने वाला है। तो गाइज चलिए स्टार्ट करते हैं, जानते हैं इसके प्राइस और इसके features के बारे में और ये इतनी टॉप सेलिंग में क्यों है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं फ्रंट से। तो गाइज जैसे कि आपको दिख पा रहा होगा इसमें हमें हेडलाइट मिल जाती है हेलोजन बल्ब के साथ। राइट साइड में इंडिकेटर की प्लेसमेंट, नीचे की तरफ आपको हेलोजन बल्ब मिल जाता है विद क्रोम फिनिश के साथ, काफ़ी प्यारा लगता है। सेंटर में बात करेंगे तो यहाँ पर आपको Tata का बीच में लोगो मिल जाता है, काफ़ी बड़ा सा, बहुत प्यारा लगता है देखने में। ग्लोसी ब्लैक के साथ इसकी ग्रिल मिलती है, सेकेंडरी ग्रिल भी मिल जाती है इसके अंदर, काफ़ी प्यारा लगता है। और गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हो ना, थोड़ा आई कैची सा लगता है, ये आपका हेडलाइट तक जाता है क्रोम फिनिश के साथ, काफ़ी प्यारा लगता है ये लुक देखने में। और गाइस बात करें तो ओवरऑल Tata की, मतलब Tata सेफ्टी के मामले में सबसे ऊपर है आज की डेट में। आप देख पा रहे होंगे। अब साइड लुक के बारे में बात करें तो फेंडर पे आपको कोई भी इंडिकेटर नहीं मिलता है। इसमें ब्रिजस्टोन के टायर मिलते हैं 15 इंचीज के, और यहाँ पर आपको अलॉय व्हील्स का ऑप्शन मिल जाता है, बीच में Tata का लोगो भी मिल जाता है। इसके साइड ओआरवीएम के बारे में बात करें तो ये आपको ग्लोसी ब्लैक के साथ मिलता है विद साइड इंडिकेटर्स के साथ, और ये आपको ऑटो फोल्डेबल के साथ मिलते हैं। अब डोर हैंडल्स के बारे में बात करें तो ये आपको बॉडी कलर में ही मिलते हैं, जो आपकी गाड़ी का कलर रहने वाला है। ऊपर अगर हम बात करें तो रूफ पे आपको एंटीना मिल जाता है, बट रूफ पे आपको कोई भी पैटर्न्स देखने को नहीं मिलते हैं। तो गाइज अब साइड लुक के बारे में बात करें तो साइड लुक कुछ उसका ऐसा देखने को मिलता है। या अगर इसके पेट्रोल कैपेसिटी के बारे में बात करें तो इसमें आप 35 लीटर तक का पेट्रोल फिलअप करवा सकते हैं इजीली। मेरे हिसाब से देखा जाए तो सफिशिएंट है गाइज। बैक लुक पे अब आ ही चुके हैं तो गाइज जैसे कि आपको दिख पा रहा होगा इसका ऐसा बैक लुक है, बीच में आपको बैक लाइट दिख पा रही होगी, नीचे की तरफ आपको डिफोगर मिल जाता है बैक ग्लास पे, और बैक वाइपर भी इसके अंदर ईजिली मिल जाता है। बीच में आपको Tata का लोगो मिल जाता है, नीचे की तरफ आपको उसके थोड़ा सा Tata Tata की Tiago की आपको बैजिंग मिल जाती है, यहीं पे बैक कैमरा भी मिल जाता है। और ये गाइस देखा जाए तो ओवरऑल काफ़ी प्यारा लुक निकल के आता है। बैक टेल लैम्प्स के बारे में बात करें तो आपको हेलोजन बल्ब के साथ मिलते हैं, और बैक टू सेंसर्स भी इसके अंदर हमें मिल जाते हैं। तो गाइस ऐसा इसका कुछ लुक है देखने में, काफ़ी प्यारी और डिसेंट लगती है गाड़ी देखने में। तो गाइज अब चलिए राइट हैंड साइड के बारे में बात कर लेते हैं। एज इट इज़ ऐसी है जैसी लेफ्ट हैंड साइड में, ऐसी राइट हैंड साइड में है। ओवरऑल अब बात करते हैं गाड़ी के डायमेंशन के बारे में। इसमें आपको लेंथ तीन हज़ार सात सौ पैंसठ एम एम मिल जाती है, विड्थ सोलह सौ सतहत्तर एम एम, हाइट पंद्रह सौ पैंतीस एम एम। अब बात करें तो गाइज इसके व्हील बेस के बारे में तो इसमें आप चौबीस सौ एम एम मिल जाता है और ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ सत्तर एम एम। इसका जो वेट मिलता है आपको नौ सौ पैंतीस के जी आपको इसके अंदर वेट इजीली मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी ठीक है। तो गाइज ऐसी इसकी कुछ की देखने को मिलती है, ये आपको फ्लिप की के साथ मिलती है। और देखा जाए तो इसमें आप लॉक एंड अनलॉक और अपने हेडलैम्प्स को भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो गाइस चलिए अब इसका ओपन करके देख लेते हैं डोर अंदर से कैसा इंटीरियर देखने को मिलता है। जैसे कि आपको दिख पा रहा होगा इसमें हमें ड्यूल टोन कलर में इसका डोर देखने को मिलता है। यहीं से आप अपने ओ आर वी एम को एडजस्ट कर सकते हैं राइट लेफ्ट तरीके से। हैंडल इसमें आपको क्रोम फिनिश के साथ मिलता है और जो इसका दूसरा हैंडल है गाइज ये आपको ग्लोसी ब्लैक में मिलता है। इसमें चार पावर विंडो मिलते हैं और यहाँ पर आपको चाइल्ड लॉक का भी ऑप्शन मिल जाता है। नीचे आपको डिसेंट सा सामान रखने के लिए मिल जाता है, मतलब आप एक लीटर तक की बोतल ईजिली रख सकते हैं। यहाँ पर आपको स्पीकर मिल जाता है, ये भी काफ़ी ठीक है गाइज। अब बात करें सीट के बारे में, इसमें आप हाइट एडजस्टमेंट और अपना बैक सपोर्ट ईजिली अपना एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको अगर आपको पेट्रोल और अपना बूट ओपन करना है तो इजीली ओपन कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना बोनेट इजीली ओपन कर सकते हैं। इसमें आपको थ्री पैडल्स मिलते हैं क्योंकि ये मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ है गाइज, मैंने आपको बताया था। तो गाइज चलिए गाड़ी के अंदर चल के बात कर लेते हैं और क्या क्या इसमें देखने को मिलता है। तो गाइज मैं गाड़ी के अंदर बैठ चुका हूँ, ऐसा इसका कुछ इंटीरियर देखने को मिलता है। पहले मैं गाड़ी की चाबी लगा लेता हूँ और इसका इंस्ट्रूमेंटल के बारे में बात करेंगे क्या क्या देखने को मिलता है। तो गाइज ऐसा इसका कुछ इंस्ट्रूमेंटल देखने को मिलता है, काफ़ी प्यारा लगता है इसका इंस्ट्रूमेंटल। तो कुछ कुछ देखा जाए तो जो न्यू सोनेट आई है किया की, उससे कुछ कुछ मिलता जुलता है। गाइज इसके इंस्ट्रूमेंटल में बात करें तो बीच में आपको एमआरडी मिल जाती है, वो भी डिजिटल। और देखा जाए तो लेफ्ट साइड में आपको जो एक्सेलरेशन के लिए मिलेगा और राइट साइड में आपको जो आपकी गाड़ी का टेम्परेचर रहेगा वो गेज मिल जाता है। यहीं पर आपको हैंडल पे इसके माउंटेड बटन्स मिल जाते हैं जो आपके स्टीरियो से कनेक्टेड रहेंगे। बीच में आपको Tata का लोगो मिल जाता है और लेफ्ट साइड में आपको जो आपके वाइपर्स होंगे, रियर वाइपर और आगे के वाइपर्स के कंट्रोल्स मिल जाते हैं और राइट साइड में आपको हेड लैम्प्स के और आपके फॉग लैम्प के कंट्रोल्स मिल जाते हैं। तो गाइज यहाँ पर आपको एसी का इवेंट मिलता है और यहाँ पर आपको जैसे कि मैंने आपको बताया था एक ट्विटर भी मिल जाता है जो आपके साइड बीम के ऊपर। तो गाइज यहाँ पर आपको बीच में भी दो एसी के वेंट मिल जाते हैं, बीच में हज़ार लाइट मिल जाती है और नीचे आपको सेवन इंचज़ की स्क्रीन मिल जाती है जिसमें एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। आप इजीली अपना फ़ोन कनेक्ट करके गाने सुन सकते हैं। यहाँ से अगर आपको फॉग लैम्प स्टार्ट करना है तो आप इजीली कर सकते हैं। यहाँ से अपने आप चारों पावर डोर्स को अपना लॉक एंड अनलॉक कर सकते हैं। तो गाइज अब बात करें तो इसके ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको इसके अंदर एसी मिल जाता है। नीचे की तरफ आपको यूएसबी पोर्ट मिल जाता है चार्जिंग के लिए और यहाँ पर ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट भी मिल जाता है। तो गाइज देखा जाए तो गाइज काफ़ी ठीक है और मेरे हिसाब से तो काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है। नीचे की तरफ आप आराम से दो या तीन फ़ोन रख सकते हैं। तो यार इसमें आपको five gear box manual transmission के साथ मिलता है विद लेदर स्टिचिंग के साथ। यहाँ पर दो कप होल्डर भी मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको पीछे की तरफ थोड़ा बहुत सामान रखने के लिए भी स्पेस मिल जाता है, बट इसमें आर्मरेस्ट नहीं मिलता है। हैंड ब्रेक भी मिल जाता है। यहाँ से आप अपना ग्लव बॉक्स इजीली ओपन कर सकते हैं। तो गाइस देखा जाए तो इतने कम सेगमेंट में भी आपको इसमें जो ग्लव बॉक्स मिलता है वो कूल्ड मिलता है। तो मेरे हिसाब से तो काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है। इसके एसी वेंट के बारे में बात करें ना गाइस, ये जो कॉर्नर पे येलो येलो है ना, तो ये काफ़ी प्यारा लगता है। और लेफ्ट साइड में भी आपको एयर बैग की प्लेसमेंट मिल जाती है। यहाँ पर आपको को पैसेंजर साइड में वैनिटी मिरर मिल जाता है। आईआरवीएम आपको इसके अंदर मैनुअल मिलते हैं डे नाइट के हिसाब से, और यहाँ पर आपको ड्राइवर साइड में कोई भी वैनिटी मिरर नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको माइक भी मिल जाता है जिससे आप इजीली बात कर सकते हैं। यहाँ पर आपको रूफ लाइट भी मिल जाती है। लेफ्ट साइड में आपको हैंडल भी मिल जाता है। अब बात करें तो गाइज इसके बैक साइड के बारे में, तो गाइज चलिए पीछे चल के बात कर लेते हैं और क्या क्या इसमें हमें देखने को मिलता है। तो गाइज पीछे मैं आ चुका हूँ, ऐसा इसका कुछ डोर देखने को मिलता है। जैसे कि आगे आपने देखा था इसका डोर भी आपको ऐसे ही एज इट इज मिलता है, वही क्रोम फिनिश के साथ आपको इसका हैंडल मिल जाता है, आपको पावर विंडो के कंट्रोल मिल जाते हैं, नीचे वन लीटर बोतल होल्डर मिल जाता है और स्पीकर की प्लेसमेंट भी आपको इसके अंदर मिल जाती है। ये भी काफ़ी ठीक है गाइज, देखा जाए तो आगे जैसे आपको मिलता है वैसे ही आपको पीछे भी मिल जाता है। अब बात करें तो गाइज इसके लेग रूम के बारे में, तो गाइज जैसे कि आपको दिख पा रहा होगा यहाँ पर आपको सीट के पीछे थोड़ा सामान रखने को मिल जाता है।
और यहाँ पर आपको जो सीट का अगर मैं बात करूँ ना रिस्पॉन्स, तो मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट की हुई थी। फाइव टेन मेरी हाइट है, तो देखा जाए तो काफ़ी ठीक है गाइज, दो या तीन इंची का फ़र्क मिल पा रहा है। और लेफ्ट साइड में आपको हैंडल मिल जाता है और राइट साइड के बारे में बात करूँ तो आपको पैसेंजर्स के लिए हैंडल मिल जाता है। रूफ में आपको लाइट मिल जाती है, बट इसमें एक ही लाइट मिलती है गाइज देखा जाए तो। इसमें आपको कोई भी आर्मरेस्ट नहीं मिलता है। और जो हेडरेस्ट के बारे में बात करें तो कुशनिंग के साथ मिलता है और आगे के दो आपको एडजस्टेबल मिल जाते हैं हेडरेस्ट, ये भी काफ़ी मतलब देखा जाए तो ठीक है गाइज। बैक साइड में आपको कोई भी एसी का इवेंट नहीं मिलता है, तो मैं अपना आराम से कंफर्टेबली बैठा हुआ हूँ। इसके अगर लेग सपोर्ट के बारे में बात करूँ तो गाइस देखा जाए तो डिसेंट है, ठीक है। ऐसा इसका कुछ व्यू देखने को मिलता है गाइस, देख लो पूरा का पूरा मैं आपको व्यू दिखा देता हूँ हर एक वीडियो के अंदर, जिससे कि आपको एक आइडिया मिल जाए कि पीछे जो पैसेंजर्स होंगे उनको आगे बैठने वाला जो व्यू होगा, आगे का जो व्यू होगा वो ऐसा देखने को मिलता है। तो गाइस चलिए अब इसके बूट के बारे में बात कर लेते हैं, इसमें और क्या क्या देखने को हमें मिलता है। तो गाइस मैं पीछे आ चुका हूँ, इसका आप इजीली यहीं से बूट ओपन भी कर सकते हैं अपनी की से। और देखा जाए तो ऐसा इसका कुछ बूट देखने को मिलता है। इसमें आपको पार्सल ट्रे भी मिल जाती है। और यहाँ पर आपको जो इसके लेफ्ट और राइट साइड जो यूज़ किया गया है वो एक कपड़ा यूज़ किया गया है, वो देखा जाए तो उसमें प्लास्टिक का यूज़ नहीं किया गया है। और यहाँ पर आपको अपने टूल्स देखने को मिल जाएंगे। तो गाइस साथ साथ बात कर लेते हैं अब इसके स्टपनी के बारे में। तो गाइस इसमें आपको स्टील रिम मिलता है, वो भी अपोलो का। तो गाइस जैसे कि मैं आपको बता दूं, इसमें जो आपको चार टायर मिलते हैं ब्रिजस्टोन के मिलते हैं पंद्रह इंची के, बट जो आपको स्टपनी मिलेगी वो फोर्टीन इंचज़ की आपको इसकी जो स्टेपनी मिलती है, जैसे कि आपको रीड आउट कर पा रहे होंगे। तो गाइस इसमें आपको 242 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से देखा जाए तो गाइस ठीक है, सफिशिएंट है, आप इजीली कहीं भी जा सकते हैं। तो गाइस इसके इंजन के बारे में बात कर लेते हैं, कितने ट्रांसमिशन के साथ हमें मिलता है। ये आपको 1.2 लीटर रिवोट्रॉन इंजन मिलता है, जो भी 1200 सीसी का इंजन रहने वाला है। इसके मैक्स पावर के बारे में बात करें तो 84 bhp की पावर निकाल के देगा, जो आपको छः हज़ार आरपीएम पे। इसके मैक्स टॉर्क के बारे में बात करें तो 113 एनएम की टॉर्क दे देगा 3300 आरपीएम पे। ये आपको फोर सिलेंडर इंजन मिलता है, five speed gear box manual transmission के साथ, वो भी हम पेट्रोल इंजन के बारे में बात कर रहे हैं गाइज। ये अगर इसकी एवरेज के बारे में बात करें ना तो ये आपको 21 किलोमीटर पर लीटर तक की एवरेज निकाल के दे देगा हाईवे पे। अगर मैं सिटी के बारे में बात करूँ तो गाइज ये आराम से आपको 16-17 की एवरेज इजीली दे देगा। तो गाइज देखा जाए तो गाइज वैल्यू फॉर मनी है और Tata की गाड़ी है, सेफेस्ट गाड़ी है इंडिया की। मतलब देखा जाए तो इंडिया का इंडिया का ब्रांड है Tata, तो इसके सेफेस्ट गाड़ी है और इंजन में भी इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आती है। तो गाइज इसके साथ साथ सेफ्टी features के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें आपको EBD, anti lock braking system, centre lock, power doors lock, child safety lock, driver airbag and passenger airbag, seat belt warning, side impact beam, adjustable seat, rear camera, follow me, home headlamps और इंजन इमोबिलाइजर जैसे features मिल जाते हैं। गाइज इसमें आगे की तरफ जो आपको मिलते हैं डिस्क ब्रेक मिलते हैं और रियर में आपको ड्रम ब्रेक मिलते हैं। तो गाइज इसके प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। जो रेट मैं आपको बताऊंगा ये दिल्ली का प्राइस रहने वाला है। इसका एक्स शोरूम प्राइस के बारे में बात करें तो छः लाख तेरह हज़ार का आपको एक्स शोरूम प्राइस मिल जाता है। अब इसके आफ्टर आपको आरटीओ और इंश्योरेंस देने के बाद इसका जो ऑन रोड प्राइस पड़ता है आपको छः लाख नब्बे हज़ार बहत्तर रुपये आपको पड़ता है, जो आप इजीली दिल्ली से परचेज कर सकते हैं। तो गाइज इसमें आपको चेंजिंग मिल सकते हैं हरियाणा और गुड़गांव के थ्रू आप देख सकते हैं, जैसे कि उसमें कम बढ़ती हो सकता है अलग अलग स्टेट के थ्रू। तो गाइज वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much.